तो हेलो गाइज, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे होंगे और अपनी स्टडीज़ को बहुत अच्छे से कंटिन्यू भी कर रहे होगे। गाइज आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज के हमारे इस सत्र में, जिस पर बेसिकली जो हमारा डिस्कशन होने वाला है वो polity का एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, Kesavananda Bharati versus state of Kerala, यानी कि केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य। दोपहर में जो हमारी लाइव क्लास हुई थी उसमें काफ़ी सारे लोगों ने ये चीज़ कही थी कि polity से जुड़े हुए कुछ सेशंस किए जाएँ। तो उस पर से जो पहला सेशन आज मैं आप लोगों के लिए कर रहा हूँ वो आप लोगों के लिए गाइज है केशवानंद भारती बनाम स्टेट ऑफ केरल, यानी कि केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य। तो आज देखेंगे कि इस ये पूरा मामला क्या था और इस पूरे मामले में ओरिजिनली कोर्ट ने डिसाइड क्या किया था, वो इम्पोर्टेंट क्या फैक्ट्स थे जो चूज किए हुए थे कोर्ट्स ने, जिनको लेकर के कोर्ट ने कहा था कि हम केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य को किस नज़रिए से देख रहे हैं। तो गाइस चलिए शुरू करते हैं आज का अपना ये सेशन, जहाँ पे हमारा बेसिक जो डिस्कशन है वो होने वाला है केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य पर। गाइज ये मामला है हमारा 1973 का, यानी कि 1973 का। इसमें जो केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य का ये मामला था ये गया था कहाँ पर? सुप्रीम कोर्ट, यानी कि सर्वोच्च न्यायालय। सुप्रीम कोर्ट हमारा कहाँ पर है? वो हमारा दिल्ली में। और सुप्रीम कोर्ट में जो तेरह न्यायाधीशों की संवैधानिक पीठ थी, इसने कहा हुआ था कि संविधान में संशोधन करने का जो अधिकार है इस पर एकमात्र यह प्रतिबंध है कि इसके माध्यम से संविधान के मूल ढांचे को क्षति नहीं पहुंचनी चाहिए। यानी कि बेसिक डिसीजन जो आया था इसमें वो ये सवाल ये था कि क्या सरकार के पास में संविधान के किसी भी हिस्से में मन जैसा भी मनमाना संशोधन वो करना चाहते हैं का अधिकार है। तो इस मामले में सीधे सीधे सुप्रीम कोर्ट की संवैधानिक पीठ ने यह कहा कि संविधान के मूल ढांचे को क्षति पहुंचे ऐसा कोई भी संशोधन संविधान में नहीं किया जा सकेगा। इसका मुख्य बिंदु में आपको ये याद रखना है कि तेरह न्यायाधीशों के, यानी कि जो थर्टीन जजेज की संविधान पीठ थी, उसने सात छः के बहुमत से यह निर्णय लिया कि संविधान की आधारभूत संरचना अनुल्लंघनीय है और इसे संसद द्वारा परिवर्तित नहीं किया जा सकता है। यानी कि जो संविधान का बेसिक स्ट्रक्चर है, मौलिक इसका जो संरचना है, इसकी जो मौलिक संरचना है, इसका जो मौलिक स्वरूप है, उसमें किसी भी प्रकार का परिवर्तन सरकार के द्वारा या संसद के द्वारा नहीं किया जा सकता। इसीलिए केशवानंद भारती को आप लोगों ने देखा होगा मौलिक संरचना का सिद्धांत या फिर आधारभूत संरचना का सिद्धांत या फिर बेसिक स्ट्रक्चर का प्रिंसिपल भी कहा जाता है केशवानंद भारती के मामले को। गाइज केशवानंद भारती के मामले में संविधान ने फिर यह भी बताया कि मूल तत्व होंगे क्या, क्योंकि बार बार आप एक शब्द सुन रहे होंगे कि मूलभूत तत्वों में परिवर्तन नहीं कर सकते, तो इसमें संविधान की जो संविधान पीठ थी, तेरह संवैधानिक पीठ थी, तेरह न्यायाधीशों की, उन्होंने ये भी बताया कि anuchhed_368 जिसमें संविधान के संशोधन की प्रक्रिया का वर्णन किया गया है, उसमें के तहत किनमें संशोधन नहीं किया जा सकता है, किसी भी प्रकार को उनको घटाया नहीं जा सकता है, चेंज नहीं किया जा सकता है।
वो जो डिसीजन पूरा का पूरा आया वो डिसीजन आपका दिया हुआ था किस सुप्रीम कोर्ट ने, और सुप्रीम कोर्ट ने वहां पर उन पॉइंट्स को बताया जो बेसिक स्ट्रक्चर के अंतर्गत आएंगे। गाइस, इसमें से जो पहला पॉइंट कोर्ट ने चुना वो था संविधान की सर्वोच्चता, यानी कि किसी भी हालत में संसद अपने आप को सर्वोच्च नहीं बना सकेगी, हमेशा संविधान ही सर्वोच्च रहेगा। तो बेसिक स्ट्रक्चर में सबसे पहले जो आपका सुप्रीम कोर्ट था उसने ये कहा कि जो संविधान की सर्वोच्चता है, सुपीरियरिटी ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है, वो एक फंडामेंटल बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट है, इसलिए इसमें कभी भी संसद कोई भी चेंज नहीं कर सकती है, हमेशा संविधान ही सर्वोच्च रहेगा। दूसरा पॉइंट जो सेपरेशन ऑफ पावर का पूरा का पूरा है, जिसमें आपका विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका के बीच में जो शक्तियों का बंटवारा है, इसमें कोई भी चेंज संसद के द्वारा नहीं किया जा सकेगा। इसका बेसिक मतलब ये है कि किसी भी एक प्रणाली की जो पूरी की पूरी पावर्स हैं, वो एक पूरी की पूरी प्रणाली की जो पावर्स हैं, इन पावर्स को कभी भी इधर से उधर सेपरेट नहीं किया जा सकेगा। यानी कि जो विधायिका है और जो आपकी कार्यपालिका है, कार्यपालिका के अलावा जो आपकी न्यायपालिका है, ये जो ये सारे के सारे हैं, ये सारे के सारे जो है आप इसमें आपस में चेंज नहीं कर सकेंगे। यानी कि कभी भी कोई ऐसा संशोधन इसमें नहीं किया जा सकेगा कि पता चला न्यायपालिका की जो पूरी पावर्स है वो पार्लियामेंट अपने आप में संग्रहित कर ले रही है। तो ये दूसरा ऐसा इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसको जो आपका ग्यारह जजों की संवैधानिक पीठ रही, उन्होंने कहा कि ये फंडामेंटल जो है आपका जो बेसिक स्ट्रक्चर के अंतर्गत आएगा। तीसरा पॉइंट है गणराज्यात्मक और लोकतांत्रात्मक स्वरूप वाली जो सरकारें, यानी कि जो लोकतांत्रिक स्वरूप है देश का, जो लोकतंत्र आप सुनते रहते होंगे हमेशा भारत में लोकतंत्र है, जो लोकतंत्र का भारत का स्वरूप है इसको कभी भी राजतंत्र में परिवर्तित नहीं किया जा सकेगा। ये किसी भी जो है या इसमें कोई भी चेंज नहीं कर सकते हैं किसी भी अमेंडमेंट के द्वारा। कॉन्स्टिट्यूशन जो एक लोकतंत्रात्मक व्यवस्था का जो प्रणाली बनाता है, जो संसदीय व्यवस्था बनाता है, इसको कभी भी परिवर्तित नहीं किया जा सकेगा। ये भी बेसिक स्ट्रक्चर का ही पार्ट रहेगा। संविधान का धर्मनिरपेक्ष चरित्र, यानी कि जो कॉन्स्टिट्यूशन है आपने देखा होगा, इसमें आपका कॉन्स्टिट्यूशन में आप पढ़ते होंगे संविधान में कहा गया है कि राज्य का कोई भी धर्म नहीं होगा। अर्थात जो ये भारत है ये किस प्रकार का एक देश है, तो ये एक सेकुलर कंट्री है, ये एक धर्मनिरपेक्ष देश है जिसमें राज्य का अपना कोई धर्म नहीं होगा, लेकिन राज्य सभी अन्य जो भी अब जो धर्म है उनको संरक्षण प्रदान करेगा। यानी राज्य संरक्षण जरूर धर्मों को प्रदान करेगा, लेकिन राज्य का अपना कोई धर्म नहीं होगा। तो कभी भी किसी भी अमेंडमेंट के द्वारा देश के जो ये धर्मनिरपेक्षता का स्वरूप है इसको बदला नहीं जा सकेगा। ये चौथा पॉइंट रहा जिसको बेसिक स्ट्रक्चर के अंतर्गत रखा गया। पांचवा पॉइंट रहा राष्ट्र की एकता और अखंडता। तो जो आपकी कंट्री की पूरी की पूरी यूनिटी है वो इसको कभी भी भंग नहीं किया जा सकेगा, ना ही इसको किसी अमेंडमेंट के द्वारा खत्म किया जा सकता। तो पहले पांच पॉइंट कौन से रहे? संविधान की सर्वोच्चता, विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका के बीच शक्तियों का बंटवारा, गणराज्यात्मक और गणराज्यात्मक और लोकतांत्रिक स्वरूप वाली सरकारें, संविधान का धर्मनिरपेक्ष चरित्र और राष्ट्र की एकता और अखंडता, ये बेसिक स्ट्रक्चर के अंतर्गत इनको रखा गया। अगला पॉइंट रहा आपका पार्लियामेंट्री सिस्टम, यानी कि संसदीय प्रणाली। किसी भी हालत में संसदीय प्रणाली को खत्म नहीं किया जा सकेगा, ये basic structure of Indian constitution है। व्यक्ति की स्वतंत्रता और गरिमा, तो जो इसकी फ्रीडम है और जो गरिमा का अधिकार है जो आपका प्रियम्बल में भी दिया गया है, स्वतंत्रता का अधिकार आपको फंडामेंटल राइट्स में मिल जाता है, यहाँ पर भी आपको जो प्रियम्बल है इसमें भी आपको काफी हद तक स्वतंत्रता का, समानता का अधिकार मिल जाता है। तो इसको भी किसी भी तरीके से क्या किया जाएगा, खत्म नहीं किया जा सकेगा किसी भी अमेंडमेंट के द्वारा। मौलिक अधिकारों और नीति के निदेशक तत्वों के बीच सौहार्द और संतुलन, जो फंडामेंटल राइट्स हैं और इसके अलावा जो डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स हैं, इनको भी किसी भी लिहाज से बदला नहीं जा सकेगा, किसी भी प्रकार का इनका जो संतुलन है वो खराब नहीं किया जा सकेगा किसी भी अमेंडमेंट के द्वारा। न्याय तक प्रभावकारी जो पहुंच है इसको किसी भी अमेंडमेंट के द्वारा खत्म नहीं किया जा सकेगा। कल्याणकारी राज्य की स्थापना का जो कॉन्सेप्ट दिया गया है, जनादेश दिया गया है, ये भी किसी भी हालत से जो आपका क्या होगा, खत्म नहीं होगा, किसी भी अमेंडमेंट के द्वारा खत्म नहीं होगा। तो ये 10 पॉइंट्स बताए केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य में कि संविधान का बेसिक स्ट्रक्चर क्या है, मौलिक स्वरूप उसका क्या है जिसको नष्ट नहीं किया जा सकेगा। तो इसमें संविधान की सर्वोच्चता है, शक्तियों का बंटवारा है, लोकतंत्र है, संविधान का धर्मनिरपेक्ष चरित्र है, एकता अखंडता है, पार्लियामेंट्री सिस्टम है, स्वतंत्रता और गरिमा है, मौलिक अधिकार नीति निदेशक तत्व है, न्याय तक पहुंच है और कल्याणकारी राज्य की स्थापना है। इनको किसी भी स्तर तक क्या किया जाएगा, किसी भी स्थिति में इनमें किसी भी प्रकार का कोई भी चेंज नहीं लाया जा सकेगा। तो जो आपको मैं पूरा का पूरा समझाने की कोशिश कर रहा था, पूरा का पूरा बताने की कोशिश कर रहा था कि केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य का मामला क्या था, तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य समझ में आ गया होगा। अगर कभी भी जो सवाल आएगा, अगर आपसे प्रीलिम में सवाल आएगा तो प्रीलिम्स में आपसे सवाल इसी तरीके से पूछा जाता है कि केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य का मामला कौन से चीज से जुड़ा हुआ है। तो उसमें आपको हमेशा एक पॉइंट टिक करना है कि जो कॉन्स्टिट्यूशन का बेसिक स्ट्रक्चर है, संविधान का मूल ढांचा है, इससे यह जुड़ा हुआ है। अभी हाल ही में केशवानंद भारती जी जो केरल राज्य के निवासी थे, उनकी डेथ हो गई थी। उसके बाद से ये जो मामला था ये थोड़ा सा और चर्चा में आ गया था। इसके अलावा polity में वैसे भी अक्सर करके केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य से जो सवाल हैं वो पूछे जाते रहे। अगर आप मेंस की प्रिपरेशन के लिए इसको जहन में बनाकर रखना चाहते हैं तो ये टेन पॉइंट्स को आप जरूर समझ लीजिए, ध्यान में रख लीजिए कि वो कौन कौन से दस पॉइंट्स हैं जिनको बेसिक स्ट्रक्चर माना था सुप्रीम कोर्ट ने केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य के मामले में। तो गाइज ये था आज का आपका एक छोटा सा सेशन जिसमें मैंने आपको केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य को समझाने की कोशिश की है। उम्मीद है आपको ये सेशंस पसंद आ रहे होंगे और भी जो सेशंस चल रहे हैं वो भी पसंद आ रहे होंगे। आज का सत्र भी आपको काफ़ी हद तक पसंद आया होगा। इसके बारे में आप Wikipedia से या फिर जो कुछ अच्छी Websites हैं वहाँ से जाकर के आप इन डिटेल्ड में पढ़ सकते हैं। इसके अलावा आप सुप्रीम कोर्ट में एआईआर जो ऑल इंडिया रिपोर्टर होता है उनकी वेबसाइट पर जाकर के ये पूरा केस निकाल करके इसकी पूरी डिटेल्स को पढ़ सकते हैं। लक्ष्मीकांत की आपके पास में अगर किताब है तो आप उससे भी इस मामले के बारे में इन डिटेल्ड और चीज़ों को पढ़ सकते हैं। तो guys thank you, thank you so much. अगर ये सेशन आपको पसंद आया तो इसको लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना, और अगर पहली बार ये सत्र देख रहे हो तो चैनल पे लाल वाले बटन पे क्लिक मार के सब्सक्राइब कर लेना, तो आने वाली क्लासेस को आप और अच्छे से अटेंड कर पाओगे, एंजॉय कर पाओगे, बेल आइकन ऑन करके रखोगे तो। Thank you, thank you so much.